इंजेक्शन लग गया बोले अगर फिर अगर।
यूपी के अलग अलग शहरों में लगातार पालतू कुत्तों के काटने की घटनाएँ बढ़ती जा रही हैं। कुत्तों के लगातार बढ़ते हमले को देख अब वाराणसी नगर निगम ने भी सख्ती दिखाई है। नगर निगम ने डॉग लवर के लिए एडवाइजरी जारी की है, जिसमें पालतू कुत्ते के काटने पर दस हजार रुपये तक जुर्माने के साथ एफआईआर की बात भी कही गई है। वाराणसी के नगर निगम सीमा क्षेत्र में ये नियम लागू होगा। पशु चिकित्सा अधिकारी अजय प्रताप सिंह ने बताया कि इस आदेश के तहत अगर किसी का पालतू कुत्ता किसी शख्स को काटता है तो कुत्ता मालिक से पाँच हजार से दस हजार रुपये तक का जुर्माना नगर निगम वसूल सकता है। इसके अलावा पीड़ित ने यदि थाने या नगर निगम में इसकी शिकायत की तो कुत्ता मालिक पर एफआईआर भी वाराणसी नगर निगम की ओर से दर्ज कराया जाएगा। हालाँकि यदि कुत्ता नगर निगम में पंजीकृत है तो जुर्माने की राशि पाँच सौ रुपये तक ही होगी।
देखिए, इधर दो तीन महीने से काफ़ी केसेस बढ़ गए हैं। पालतू कुत्ते हों या आवारा डॉग्स हों, इनके काटने की प्रवृत्ति इधर काफ़ी संख्या में बढ़ गई थी। तो इसमें एक तात्कालिक रूप से हमने एक एडवाइजरी जारी की है कि जो भी पालतू कुत्ते लोग पाले हुए हैं, उनको लेस के साथ में ही बाहर निकालें, बिना लेस के ना निकालें, मजल के साथ में और लेस के साथ में ही निकालें। अन्यथा अगर किसी को ये काटते हैं तो पाँच सौ रुपये का मिनिमम जुर्माना इनके ऊपर किया जाएगा। और जिनके पास लाइसेंस नहीं है, यदि उनके वो कुत्ते पाले हुए हैं और वो कुत्ते काटते हैं तो फिर उनके ऊपर जुर्माना पाँच सौ रुपये से बढ़ा करके पाँच हज़ार, दस हज़ार भी किया जा सकता है। तो इसलिए थोड़ा सावधानी बरतें लोग और छुट्टा न छोड़ें, जिससे कि आम जन को कोई हानि पहुँचे।
बताते चले कि वाराणसी में भी पिछले कुछ दिनों में पालतू और आवारा कुत्तों के काटने की घटनाएँ बढ़ी हैं, जिसके कारण नगर निगम ने ये सख्त रुख अख्तियार किया है। अजय प्रताप सिंह ने बताया कि कुत्ते के काटने की शिकायत पर विधिक कार्रवाई को लेकर पुलिस के आला अफसरों को भी पत्र लिखा जाएगा ताकि इस तरह की घटनाओं पर लगाम लगाया जा सके। कुत्तों के काटने के अलावा नगर निगम क्षेत्र में कुत्ते के अवैध ब्रीडिंग सेंटर पर भी नगर निगम प्रशासन सख्त है और इसको लेकर भी दिसंबर महीने से इस पर कार्रवाई की जाएगी। बताते चले कि नगर निगम के पास इसको लेकर कई शिकायतें आई थी, जिसके बाद अब नगर निगम इन पर लगाम कसने के मूड में नजर आ रहा है।